जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। pakistan और उनकी शेख चिल्ली जैसी बातें ये खत्म होने का नाम नहीं लेती। Champions Trophy अभी उनका नया शगुफ्ता है जिसको कि लेकर वो हर जगह दौड़े भागे फिर रहे हैं कि भाई कैसे भी करके बस ये pakistan में हो जाए। और देखिए, आप या कोई भी ये कह ले कि यार इंडिया जो है वहाँ हो सकता है pakistan खेलने ना जाए, हम सब कहीं ना कहीं अंदर से जानते हैं कि भाई india pakistan खेलने के लिए नहीं जाएगा। और अब तो जय शाह आईसीसी के मतलब सर्वोच्च पद के ऊपर बैठने वाले हैं, तो जाहिर सी बात है इस चीज़ के चांसेस और भी ज़्यादा कम हो जाते हैं। आपको पता ही होगा जब अभी एशिया कप हुआ था, अ, वर्ल्ड कप के आसपास, तब इंडियन टीम को तब भी pakistan ट्रैवल करना था, लेकिन फिर आखिरी मोमेंट पर pakistan टीम के सामने खेलने से इंडिया ने मना कर दिया था pakistan में। और उस समय पर फिर इंडिया के लिए हाइब्रिड मॉडल बनाया गया था श्रीलंका के साथ में, जहां पर कि एशिया कप के अधिकतर मैचेस फिर श्रीलंका में ही हुए थे। तो ऑब्वियस सी बात है इससे pakistan को नुकसान हुआ था। तो ऐसे में pakistan अब चाह रहा है, एट प्रेजेंट सिनेरियो अगर हम बात करें तो वो चाह रहा है कि भैया एशिया कप जो है ना उस जैसा हाल ना हो अब Champions Trophy का, क्योंकि एशिया कप से pakistan को कुछ भी हासिल नहीं हो पाया, बल्कि बेइज्जती जो हुई वो अलग। तो ऐसे में pakistan ऑब्वियस सी बात है यही चाह रहा है कि यार कैसे भी करके Champions Trophy जो है वो सिर्फ और सिर्फ pakistan में हो और उसको किसी के साथ भी इनको शेयर भी ना करना पड़े। बट मौजूदा हालात जो हैं उनमें ऐसा होता हुआ दिख नहीं रहा है। pakistan के कुछ क्रिकेटर्स हैं जो कि पॉलिटिक्स को इससे दूर रखने की बात कर रहे हैं, लेकिन वो भी जानते हैं कि भाई इंडिया और pakistan की जब बात आती है तब पॉलिटिक्स को आप कैसे भी करके बाहर नहीं रख सकते। अब मोइन खान जो कि इनके पूर्व क्रिकेटर हैं, उन्होंने इस बात की अपील करी है, अ, sachin tendulkar, sourav ganguly, अ, कपिल देव, राहुल द्रविड़, इन सब दिग्गज क्रिकेटरों से, और इनका कहना है कि यार आप लोग इंटरवीन करिए कि भाई बीसीसीआई जो है पॉलिटिक्स का दामन छोड़कर cricket की बेहतरी के लिए पीसीबी के साथ में काम करे और Champions Trophy में आने से इनकार ना करे। भाई मोइन खान को भी ये बात पता है कि बात सिर्फ फाइनेंशियल की नहीं है। अभी जो हम बात करते हैं ओडीआई वर्ल्ड कप जो इंडिया में हुआ था, उससे एक जो रिपोर्ट सामने आई है उस ओडीआई वर्ल्ड कप से इंडिया में अस्सी हज़ार करोड़ रुपए का बिजनेस हुआ है। खाने पीने, ट्रैवल, रुकने, इन सब चीज़ों को अगर हम मिला लें तो अस्सी हज़ार करोड़ का बिजनेस सिर्फ और सिर्फ इंडिया में हुआ है। और इन चीज़ों से इकोनॉमी को एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलता है। अब pakistan की इकोनॉमी की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे बात करने लायक कोई बात ही नहीं निकलती। बेचारे पूरे टाइम भीख का कटोरा लेकर इधर उधर भागते रहते हैं, इनके पास खुद का कुछ हो नहीं पाता है, तो इसलिए जो दूसरे देश हैं बस उनकी हाँ में हाँ मिलाते रहते हैं। तो ऐसे में pakistan के लिए Champions Trophy वाकई में <clears throat> एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज साबित हो सकती है। ब्लेसिंग इन डिस्गाइज का इनको खुद पता है कि भाई इस चीज़ के होने से हमारे यहाँ बहुत फ़ायदा होगा। तो सवाल ये उठता है कि क्या सचिन, सौरव, राहुल ये सब मिलकर बीसीसीआई से बात बोलेंगे कि नहीं यार आप जाकर वहां पर खेलने दो हमारे लड़कों को।
मुझको इस बात में कोई इत्तेफाक नहीं लगता और मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ हो पाएगा, क्योंकि सचिन सौरव भी जानते हैं कि इन दी एंड pakistan के साथ में जिन टर्म्स के कारण cricket को खेलना बंद किया गया है वो टर्म्स वाकई में काफ़ी ज़्यादा कठिन है और अगर उनके साथ वो नहीं चले तो देश में उनको भी बैकलैश झेलना पड़ सकता है। मतलब आखिरी बार अगर मुझे सही ध्यान है 2012-2013 में 3 मैचेस की एक सीरीज़ खेली गई थी और उस सीरीज़ में इंडिया हारी थी ओडीआई की, बाकायदा मैं बता दूं आपको, और उसके बाद से कोई भी सीरीज़ इंडिया और pakistan के बीच में हुई नहीं है। तो अब 10 साल से भी ज़्यादा का समय हो चुका है जब इंडिया और pakistan के बीच में कोई भी बायलैटरल सीरीज़ नहीं हुई है। और इंडिया और pakistan की जब भी मुलाकात होती है वो सिर्फ और सिर्फ आईसीसी के टूर्नामेंट्स में ही होती है। और देखिए आईसीसी भी इस बात को मेक श्योर करता है कि भैया इंडिया और pakistan के मैचेस तो ज़रूर हो, क्योंकि उनको पता है कि इस मैच से जो पैसा जनरेट होगा वो पूरे टू-, पूरे टूर्नामेंट को सपोर्ट करने के लिए काफ़ी होगा, क्योंकि cricket का वर्ल्ड कप वैसे भी 10-12 टीमों के बीच में ही हो जाता है, तो इसको वर्ल्ड कप पता नहीं कैसे कहते हैं ये लोग, पर फिर भी india pakistan का जो मैच होता है वो काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। वैसे pakistan के मन में, मतलब पीसीबी के मन में इस बात को लेकर एश्योरिटी है कि इंडिया जो है pakistan खेलने नहीं आने वाली, और इसीलिए उन लोगों ने मिडिल ईस्ट के कुछ देशों में बात करके रखी हुई है कि भैया वहाँ पर मैचेस कराने पड़े तो हम करा लेंगे। बट अभी भी पूरे पत्ते खुले नहीं हैं, अक्टूबर में हम लोग एंटर कर चुके हैं। आने वाले समय में इसको लेकर और क्लैरिटी सामने निकल कर आएगी। दोनों cricket बोर्ड्स जब आमने सामने आएंगे या आईसीसी के टेबल पर ये लोग साथ में मिलकर बैठेंगे तो ऑब्वियस सी बात है कोई ना कोई डिसीजन लिया जाएगा। लेकिन मोइन खान का ये कहना कि cricket की बेहतरी के लिए, pakistan cricket की बेहतरी के लिए सचिन सौ-, सचिन और सौरव को सामने आकर बीसीसीआई से बात करनी चाहिए कि politics को बाहर रखो, मुझे नहीं लगता कि इस बात में कोई इत्तेफाक है, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट इस बात को लेकर क्लियर है कि cricket और आतंक-, आतंकवाद दोनों चीज़ें साइड बाय साइड नहीं चल सकती। जब तक pakistan इस चीज़ को लेकर कोई ठोस कदम नहीं उठाता है, हम लोग टेबल पर बैठकर कोई बात नहीं करेंगे। और मुझे लगता है ये इंडियन गवर्नमेंट का एक खास तौर पर सही स्टैंड है। मतलब आप अभी मौजूदा समय में ही देख लीजिए ना किस तरीके से मुठभेड़ जारी ही रहती है कश्मीर में। इवन अभी जिस पॉइंट पर मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ ना, इस पॉइंट पर भी खबर यही आ रही है कि जम्मू कश्मीर में लड़ाई झगड़ा चल रहा है आतंकवाद को लेकर, वहां पर कुछ घुसपैठिए आ गए। तो ये चीज़ें जब तक आप बंद नहीं करोगे तब तक आप कैसे उम्मीद कर सकते हो भाई कि हम लोग इसको लेकर कुछ नहीं करेंगे। क्या कहना चाहेंगे आप लोग इस बारे में, कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।